अज़ो बात करने जा रहे हैं असल जो कि class 12 में 20 marks के लिए किया जाता है आप सब को पता है कि 80 marks का जो होता है वह written exam होता है class 12 in English इसमें 20 मार्क सा क्या होता है वो SL assessment of speaking and listening आज बताएंगे आखिर में SL क्या होता है क्योंकि बहुत सारे students के बीच में हमेशा ये doubt रहता है कि SL कैसे conduct किया जाता है और वो चीजें क्या होती है जो SL में किया जाता है तो guys assessment of speaking and listening जो होता है वो बहुत ही जरूरी चीज होता है और पिछले सालों में CBSC ने class 9th और 10th के लिए भी किया था बाद में उन चीजों को वहाँ से हटाया गया लेकिन CBSC फिर से SL को कर सकती है और you know जो assessment of speaking and listening होता है वो बहुत ही important चीज होता है क्योंकि यह जो आपका internal marks होता है वो 20 marks का होता है और आपके percentage को increase करने में आपकी help करता है तो कैसे किया जाता है और क्या होता है तो guys speaking assessment के बारे पहने बात करते हैं तो speaking assessment जो होता है वो guys group में होता है जो pair होता है दो लोगों का तो आते हैं और जो कोई भी freak होता है या कोई भी चीज होता है वो teacher जो होते हैं assessment लेने वाले वो उनको देते हैं और उन्होंचीजों पर explain करना होता है उसके बार guys यह होता है जो speaking assessment के लिए कोई भी जब आप जाते हो तो उसमें सबसे बड़ा चीज होता है जो आपका intro होता है introduction उचे आपको अच्छे तरीके से देना होता है teacher के सामने ताकि जो आपका impression है वो अच्छे से हो वहाँ पे grammatical मिश्टिक और चीज़ें नहीं करन है जो यह तो हुआ speaking skill जो 10 marks का होता है और 10 marks का ही listening होता है तो आप listening के बारे हम बात करते हैं guys तो listening जो होता है उसमें audio clips play किया जाता है और फिर वो आप audio clips सुनकर के आपको पहले ही एक seat दिया रहता है question का और वो सुट आप पर लेते हैं questions और उसी के regarding जो audio clips होता है वो play करते और वो जो student होते हैं वो उससे सुनने के बाद answer लिखते हैं या वो ncqs हो सकते हैं या one word answer भी हो सकते हैं या one sentence answer भी हो सकते हैं तो इसमें क्या करना है कि listening assessment है सबसे जोरी चीज़ता है कि पहले को आप questions को अच्छे तरह से read कर लें और जो भी वो audio click में related to answer है उसी पर ज्याद कर सकें आपका जो confidence है और चीज़े हैं उस पर ज्यादा ध्यान देनी होंगी और questions कोचे तरह से read कर लेना है और जो भी questions है वो उसी का answer try to find out in the audio click और आपको जो भी चीज़े है वो note भी करते जानी है जो लिखते समय कोई भी answer आए यदि वो audio click में किसी भी question कहें को question तो आप लोग पहले ही पढ़ लेते हैं और कोई भी answer आए तो उस चीज़ों को क्या करते जाना है वो question paper में note करते जाना है या तिक लगाते जाना है कि इ बहुत सारे जो बच्चे हैं वो confused रहते हैं कि और पूछते हैं SL में क्या होगा कैसे होगा 20 marks के लिए तो मैंने इस वार सा video आपके लिए बनाया था I hope that you are understanding it और एक बात और subscribe यदि नहीं करे हो तो मेरे चैनल को subscribe करो ताकि आपके पास जो भी मेरे latest videos हैं वो आप तक पहुं यदि वीडियो सा ची लगियो तो like it and share it with your friends